नमस्कार, मैं डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल आप सबका Target_with_alok में बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, यह एक बहुत ही सुनहरा अवसर है कि एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस के संदर्भ में पूरी टीम आपके सामने अपने अपने विषय के साथ आ रही है। मैं डॉक्टर अमित कुमार शुक्ल आपको आर्ट पढ़ाऊंगा। कला एक बहुत ही महत्वपूर्ण विषय है और कला का महत्व केवल विषय के तौर पर ही नहीं, जीवन के विशेष पक्ष के तौर पर है। मानव जीवन का जब जब विकास की बात होती है, विकास क्रम में सभ्य और सुसंस्कृत मानव बिना कला के संभव ही नहीं है, उसकी कल्पना ही नहीं की जा सकती। एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस के लिए कला विषय एक बहुत ही परिणामदायी विषय है। आप सब के सामने एक बहुत सुनहरा अवसर है कि अपने जीवन को सुरक्षित बनाएं, सिक्योर करें, इस परीक्षा को क्वालिफाई करके। हम आपको पूरी शिद्दत के साथ और पूरे विश्वास के साथ ये कह सकते हैं कि कला से संबंधित जो भी आपका सिलेबस है वो हम पूरा करेंगे और सिलेबस के साथ-साथ प्रश्न की प्रकृति पर चर्चा, नियमित रूप से प्रैक्टिस सेट और नए-नए प्रश्नों को मैं आपके सामने लेकर आऊंगा। एक बार यदि आपने पूर्ण मनोयोग से प्रयास किया तो विश्वास रखिए एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस क्वालिफाई करना आपके लिए कतई दिक्कत नहीं होगी, किसी प्रकार की दिक्कत नहीं होगी। बस मेरे साथ चलने की कोशिश करिए और ये ध्यान रखिए, आपका सबसे बड़ा मार्गदर्शक आपका सिलेबस होता है। एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस के सिलेबस पर हम चर्चा करेंगे, कंप्लीट चर्चा करेंगे। लेकिन आज की इस वीडियो में, आज की इस क्लास में मैं आपको यह बताना चाहता हूं कि कला विषय को हम कैसे अध्ययन करें, इस विषय का अध्ययन के, के तरीके क्या होने चाहिए। जब कभी किसी भी विषय का हम अध्ययन करते हैं तो उसके लिए बहुत आवश्यक है कि उसका सिलेबस हमारे सामने हो। कहते हैं कि उत्तर जानने से पहले आवश्यकता होती है प्रश्न जानने की।
कोई भी छात्र जिसे प्रश्नों की बहुत बेहतरीन समझ है, उत्तर धीरे-धीरे पैदा कर लेता है, लेकिन जिसे प्रश्न की समझ नहीं है उसे उत्तर पैदा करने में बड़ी कठिनाई होती है। इसलिए आपका पहला प्रश्न तो आपका सिलेबस है। मैं उसे प्रश्न कह रहा हूं, इसलिए कह रहा हूं कि सिलेबस से ही प्रश्न आएंगे, तो बंचेस ऑफ क्वेश्चंस वो सिलेबस में ही अंतर्निहित हैं और एक अभ्यर्थी को सिलेबस जुबान पर याद होना चाहिए। अगर आपको सिलेबस आपकी जुबान पर याद है और आपने बहुत बेहतरीन तरीके से सिलेबस को डिफाइन किया है, उसके एक-एक पार्ट, सब पार्ट को पढ़ा है, पाठ्यक्रम के जितने भी मुख्य बिंदु होते हैं उसके अंदर कई अंतर्निहित बिंदु होते हैं। अगर आपने अंतर्निहित बिंदु पर काम किया है तो विश्वास रखिए कि एक भी प्रश्न उससे बाहर नहीं जाता। और इसके लिए बहुत आवश्यक है कि सिलेबस का पूर्ण अवलोकन, उसके मेजर पार्ट्स, उसके सब पार्ट्स को समझना, फिर ट्रेंड एनालिसिस करना, अपने पूरे सिलेबस से जितने भी प्रश्न आते हैं, जिस जिस सेक्शन से आते हैं, जैसे एग्जाम्पल के तौर पर अगर भारतीय चित्रकला से प्रश्न आया, समझिएगा हम ट्रेंड एनालिसिस की बात अगर करें, अगर भारतीय चित्रकला से प्रश्न आया, भारतीय चित्रकला, तो सबसे पहले हमें समझना चाहिए इसको किन किन आधारों पर विभाजन किया जाए। सबसे पहले हमें उस पक्ष की चर्चा करनी चाहिए या उस पक्ष को ध्यान रखना चाहिए जिससे विगत वर्षों में सर्वाधिक प्रश्न आए हैं, जहां से विगत वर्षों में सर्वाधिक प्रश्न आते हों। विगत वर्षों के प्रश्न हल करने के बाद अगर आप ये देखें कि सर्वाधिक प्रश्न भारतीय चित्रकला के किस पक्ष से आ रहा है, तो वो आपको, आपके लिए प्रथम टारगेट होता है, फर्स्ट टारगेट। ऐसे ही अगर आप पाश्चात्य चित्रकला की बात करें, पाश्चात्य चित्रकला, तो इसके भी महत्वपूर्ण क्षेत्रों को हमें देख लेना चाहिए। कॉन्सेप्ट पकड़िए, इसके भी महत्वपूर्ण क्षेत्र को जरूर देखा जाना चाहिए, क्योंकि पाश्चात्य चित्रकला भारतीय चित्रकला का अगर तुलनात्मक अध्ययन करें तो एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस के लिए आपको भारतीय चित्रकला से ज्यादा प्रश्न आएंगे हमेशा, किसकी तुलना में? पाश्चात्य चित्रकला की तुलना में। लेकिन जो थ्योरी से बिलोंग क्वेश्चन है, जो थिंकर से बिलोंग क्वेश्चन है, उसमें एक ऐसा बैलेंस है जिसे आप पूरी तरह बांटकर नहीं पढ़ सकते, चाहे वो इंडियन हो चाहे वेस्टर्न हो। एस्थेटिक्स, आप सौंदर्य शास्त्र की बात करें तो पाश्चात्य सौंदर्य शास्त्र और भारतीय सौंदर्य शास्त्र कला में उसके अंग और दोनों का दृष्टिकोण, पाश्चात्य का क्या दृष्टिकोण है, भारतीय का क्या दृष्टिकोण है, जब तक ये दृष्टिकोण क्लियर नहीं रहेगा, याद रखिए आप चित्रकला का तुलनात्मक अध्ययन भारतीय और पाश्चात्य चित्रकला के संदर्भ में नहीं कर सकते। तो ऐसे जो टॉपिक्स हैं आपके सिलेबस के, उन टॉपिक्स का विहंगम अध्ययन करना, सूक्ष्म अवलोकन करना बहुत आवश्यक है। इसलिए दोस्तों, आप अपने कला विषय की तैयारी इस परीक्षा के लिए जब करेंगे तो आपको कुछ बातों का पूर्णतः ख्याल रखना होगा, पूर्णतः ध्यान रखना होगा। पहला, वे कौन से पक्ष हैं भारतीय चित्रकला के जहां से सर्वाधिक प्रश्न पूछते हैं, और वो कौन से पक्ष हैं पाश्चात्य चित्रकला से जहां से सर्वाधिक प्रश्न आते हैं। इसके बाद क्या होता है, कुछ सब टॉपिक्स होते हैं, कुछ ऐसे पक्ष होते हैं जिसे हम सहायक पक्ष कहते हैं। क्या बोलते हैं? सहायक पक्ष। ध्यान दीजिएगा, सहायक पक्ष वो पक्ष होता है जो सूक्ष्म सूक्ष्म दृष्टि से समझ में आएगा, या जब आप पूरे सिलेबस को गंभीरता से समझेंगे तब आप सहायक प्रश्नों को या उस विषय के सहायक पक्ष को या भाग को समझ पाएंगे। लेकिन अगर मोटा-मोटा अगर सिलेबस आप पढ़कर निकल जाते हैं तो ध्यान रखिएगा ऐसे सूक्ष्म जो पक्ष हैं, जो सहायक पक्ष हैं, वो छूट जाते हैं। इसी से बचने की सबसे अधिक आवश्यकता है। आप में से जो भी छात्र मुख्य पक्ष के अलावा सहायक पक्ष को, प्रमुख पक्ष के अलावा सहायक पक्ष को सबसे ज्यादा तवज्जो देता है, लेकिन तब जब मुख्य पक्ष पूरे के पूरी तैयार हो जाए, जब मुख्य पक्ष, पक्ष पर आपका पूर्ण कमांड बन जाए, तब आप यदि सहायक पक्ष पर अपना ध्यान देते हैं तो ध्यान दीजिए आप अधिकतम प्रश्न कर पाते हैं। सामान्यतः किसी विषय वस्तु के, जैसे भारतीय चित्रकला के अगर ये जो पक्ष प्रमुख पक्ष है, इसे हम प्रमुख कहते हैं, चलिए इसको एक तरफ रखते हैं प्रमुख पक्ष। अगर प्रमुख पक्ष पर आप काम करते हो और इसी प्रकार पाश्चात्य चित्रकला के प्रमुख पक्ष पर काम करते हैं, तो ध्यान दीजिए आप 70% क्वेश्चन कर जाते हो इजीली। जो प्रमुख पक्ष है वहां से 70% आप अपना क्वेश्चन कर सकते हैं, लेकिन रिमेनिंग 30% बचे हुए जो 30% हैं, जिसको किए बिना आपको पूर्ण सफलता प्राप्त नहीं हो पाती। बहुत से छात्रों की प्रॉब्लम क्या होती है, मैंने बहुत मेहनत किया था और जो चीजें सिलेबस में लिखी गई जो चीजें हैं उसको मोटा-मोटा सब वो पढ़ के जाते हैं, लेकिन मोटा-मोटा पढ़ के जाते हैं, जिसके कारण वो 60 से 70% तक करते करते रुक जाते हैं। यही उसकी उनका मैक्सिमम जो आ, उनका प्रयास होता है वो 60 से 70% जाते जाते रुक जाता है। लेकिन जो चाहे भारतीय चित्रकला हो या पाश्चात्य चित्रकला, उसके सहायक पक्ष को भी ठीक से पढ़ते हैं, ध्यान रखिए वही 20 से 30% क्वेश्चन और कर सकते हैं। और ध्यान दीजिए, इस एग्जाम में बैठने वाला ज्यादातर छात्र उसके प्रमुख पक्ष को पढ़ता है और वो अपनी क्षमता अनुसार 40%, 50%, 60%, 70% तक चला जा सकता है। लेकिन जो सहायक पक्ष भी पढ़ता है वो हमेशा 70% से ऊपर, 80% से ऊपर, 90% तक और उसके आसपास प्रश्न सही करके आता है। तो अगर आपने मुख्य पक्ष के साथ-साथ सहायक पक्ष पर पूरी गंभीरता से काम किया तो आप 90% प्लस तक जा सकते हैं, ये गारंटी है। लेकिन इस ट्रेंड एनालिसिस को समझना पड़ेगा विगत वर्षों के प्रश्नों के आधार पर। अगर आपने विगत वर्षों के प्रश्नों को उसके ट्रेंड एनालिसिस किया होगा तो निसंदेह आप 80-90% प्रश्न बहुत आराम से कर सकते हैं। और हम इसकी पूरी जानकारी आपको क्लास के दौरान देंगे कि किस सेक्शन का कौन सा प्रमुख पक्ष है और किस सेक्शन का कौन सा सहायक पक्ष है। अगर दोनों आप सीख जाएंगे, दोनों आप समझ जाएंगे, तो याद रखिएगा किसी भी स्तर पर 80-90% से अधिक प्रश्न कर पाने में आप इजीली कैपेबल होंगे। और याद रखिए, अगर आप 90% कर जाते हैं तो किसी भी कीमत पर आपके सिलेक्शन से आपको कोई नहीं रोक सकता, बल्कि आप टॉपर हो सकते हैं। इसलिए दोस्तों, एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस क्वालिफाई करने का इससे सुनहरा मौका नहीं है। हम आपके सामने आर्ट के एक एक पक्ष को लेकर के, कला के एक एक पक्ष को लेकर के जिस विस्तृत चर्चा का प्लान तैयार कर चुके हैं, अगर आप उसके साथ जुड़ते हैं तो निसंदेह आप उसके साथ जुड़कर अपनी सफलता सुनिश्चित कर सकते हैं। दूसरा जो मेजर पक्ष है ट्रेंड एनालिसिस का, वो भी मैं आपके सामने रख दूं कि कुछ प्रमुख बातें जो कला से रिलेटेड आप जानते हैं, उसके चार बड़े पक्ष हैं। उसके चारों पक्ष को मैं आपके सामने रख देता हूं। जो छात्र इन चारों पक्षों को, कला के चारों पक्षों को बेहतरीन ढंग से समझ ले और उस पर काम कर ले तो 90% उसका जो या उसके प्लस जो उसके आंकड़ा है कर पाने का, निसंदेह उससे अधिक कर सकता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर हम कला के जो बुनियादी पक्ष है, कला का जो बुनियादी पक्ष है, सबसे पहले हम उसकी चर्चा करेंगे। बुनियादी पक्ष, कला के बुनियादी पक्ष, जैसे इसकी परिभाषा, इसके प्रकार, इसे समझते रहिए, इसके अंग इत्यादि ढेर सारे बुनियादी पक्ष होते हैं जिसकी हम एक क्लास में विस्तृत चर्चा करेंगे। अगर कला के बुनियादी पक्ष पर आपने काम ठीक से कर लिया है तो विश्वास रखिए हर परीक्षा में इसी बुनियादी प्रश्न से, इसी बुनियादी पक्ष से 10 से 15 प्रश्न आते हैं। और कई बार आप ये समझ नहीं पाते कि ये ये प्रश्न कहां से आए हैं। तो 10 से 15 प्रश्न जब जब परीक्षा हुई है, 10 से 15 प्रश्न इसी बुनियादी पक्ष से आते हैं। और ये बुनियादी पक्ष कई बार अन्य पक्षों के साथ जब जोड़कर पूछता है तो आप कंफ्यूजन में पड़ते हैं कि ये क्वेश्चन आया कहां से। दूसरा महत्वपूर्ण पक्ष क्या है, जैसे चाहे प्राग, चाहे भारतीय हो चाहे पाश्चात्य, पाश्चात्य ध्यानपूर्वक समझिए, चाहे भारतीय चित्रकला हो या पाश्चात्य चित्रकला, इन दोनों का प्रागैतिहासिक प्रागैतिहासिक काल से लगाए समकालीन समकालीन युग तक चित्रकला का जो विकास हुआ है, चित्रकला के जो प्रमाण मिले हैं, चित्रकला की जो विशेषताएँ समय समय पर विकसित हुई हैं, उन सभी पक्षों का अध्ययन यदि आप करते हैं, जो चित्रकला का सबसे महत्वपूर्ण भाग है, जो हम यहाँ पे पूरी चित्रकला लिख देते हैं, जो चित्रकला का सबसे महत्वपूर्ण भाग है, और यही वो सेक्शन है जहाँ से 50 से 60 प्रश्न हर बार आते हैं। सबसे मैक्सिमम क्वेश्चंस यहीं से आते हैं, इस बात को समझिएगा। तो अगर हम बुनियादी पक्ष की चर्चा करें और उसके बाद भारतीय और पाश्चात्य जो चित्रकला है उसके प्रागैतिहासिक काल से समकालीन युग तक जो उसका विकास है, जो उसके अलग-अलग समय उसकी विशेषताएँ डेवलप हुई हैं, उसे हम अगर पढ़ें, जैसे महत्वपूर्ण है अगर आप भारतीय संदर्भ में इसे समझना चाहें तो कैसे समझते हैं? प्रागैतिहासिक चित्रकला, आद्य ऐतिहासिक चित्रकला, प्राचीन भारतीय चित्रकला के छह प्रमुख क्षेत्र, अजंता, एलोरा, एलिफेंटा, ये भी उससे जुड़ी हुई बातें हैं, बाघ, सित्तनवासल, जोगीमारा, और ये और भी ढेर सारी गुफाएँ जो गुफा चित्रकला से संबंधित है, सिगड़िया, ये सभी इसके अंतर्गत आते हैं। आगे हम प्राचीन भारत में पूर्व मध्यकाल और मध्यकाल से संबंधित चित्रकला को देखते हैं, जहाँ अभ्रंश शैली, पाल शैली, जैन शैली, राजपूताना शैली, पहाड़ी शैली, मुगल शैली की शुरुआत होती है और उससे संबंधित अनेकों चित्र बनाए जाते हैं और सबकी अपनी विशेषताएँ हैं, सबकी अपनी उपशैलियाँ हैं। ये ये बहुत बड़ा पक्ष है। इसके बाद कंपनी शैली, समकालीन चित्रकला शैली और इससे जुड़े चित्रकार, ये भारतीय चित्रकला के प्रमुख आयाम हैं और यहाँ से सबसे ज्यादा प्रश्न आते हैं। कभी-कभी सत्तर, सत्तर प्रश्न, पचहत्तर प्रश्न तक, अस्सी प्रश्न तक यहाँ से देता है। कम से कम इतने क्वेश्चंस यहाँ से आएँगे। इसके अलावा जो पाश्चात्य का सेक्शन है, इसी तरीके से पाश्चात्य से भी तमाम प्रश्न आते हैं, लेकिन भारतीय प्रश्नों की तुलना में, यानी कि भारतीय चित्रकला की तुलना में पाश्चात्य चित्रकला से अपेक्षाकृत कम प्रश्न आते हैं। इसके बाद जो तीसरा पक्ष है जिसका अध्ययन अति आवश्यक है, एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस के पॉइंट ऑफ व्यू से जो आपको समझना है वो है थिंकर्स, चिंतक। ध्यान समझिएगा, चिंतक। हमें चिंतक, चाहे वो पाश्चात्य चिंतक हो या भारतीय चिंतक, जब तक आप चिंतक या जो थिंकर्स हैं उनके बारे में नहीं पढ़ेंगे, उनकी आइडियोलॉजी क्या है ये नहीं जानेंगे, तब तक आप भारतीय और पाश्चात्य चित्रकला की बुनियादी विशेषताओं से परिचित नहीं हो सकते। भारतीय और पाश्चात्य चित्रकला की ये बुनियादी विशेषताएं हैं, इसके बिना हम कभी भी पाश्चात्य चित्रकला की कल्पना नहीं कर सकते, भारतीय चित्रकला की कल्पना नहीं कर सकते। तो चिंतकों का, चिंतकों की जो विचारधारा है, जो कई प्रकार के वादों में परिवर्तित होती है, कई वाद जिससे निकलते हैं, वाद, इज्म, इस, इसको, इसका अध्ययन एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस के लिए और चित्रकला को समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। आप अपने सिलेबस में देखेंगे, अगली क्लास हम पूरा का पूरा सिलेबस पर ही आधारित होगी हमारी, और जहां से आपको यह पता चल जाएगा कि आपको वास्तव में पढ़ना क्या है। तो पहला पक्ष क्या रहा? बुनियादी पक्ष रहा, जिसमें परिभाषा से, प्रकार से, अंग से लगाए ढेर सारी चीजों को अध्ययन करना है। दूसरा पक्ष भारतीय और पाश्चात्य चित्रकला का प्रागैतिहासिक काल से समकालीन समय तक की चित्रकला, उसके विकास से जुड़ी, जुड़ा पक्ष है, जो सबसे महत्वपूर्ण पक्ष है, सर्वाधिक महत्वपूर्ण पक्ष होता है। इसके बाद चिंतक, जो थिंकर्स हैं, उस थिंकर्स के आधार पर हमें काम करना है। इसके बाद जो चौथा पक्ष बचता है वो बचता है तुलनात्मक अध्ययन। ध्यान दीजिएगा, तुलनात्मक अध्ययन, कॉम्परेटिव स्टडी। जब आप कंपैरेटिव स्टडी करते हैं किसी भी चीज का, चाहे वो पाश्चात्य और भारतीय चित्रकला हो या दो चित्रकारों के बीच, दो चित्रकारों के बीच जो विधाएं हैं, चित्रकला की विधा है, उसमें भिन्नता है, चाहे उसका अध्ययन करें, दो सिद्धांतों के बीच का तुलनात्मक अध्ययन करें, दो कालखंडों के चित्रकला के बीच का तुलनात्मक अध्ययन करें, किसी भी देश काल परिस्थिति में बना हुआ चित्र, किसी दूसरे देश काल परिस्थिति में बने हुए चित्र, किसी भी देश काल परिस्थिति में दिया गया विचार किसी दूसरे देश काल परिस्थिति में दिए गए विचार से कैसे भिन्न है, बिना इसे समझे आप कभी तुलनात्मक अध्ययन नहीं कर सकते। और बिना इस प्रकार के तुलनात्मक अध्ययन के, याद रखिए, मुमकिन ही नहीं है कि चित्रकला के प्रति आपका सूक्ष्म दृष्टि पैदा हो सके। इसलिए दोस्तों, ये जो बुनियादी बात मैं बता रहा हूं, इस बुनियादी जिस सिद्धांत पर मैंने काम किया है, अगर यह बुनियादी सिद्धांत आप पकड़ने में सक्षम हो गए तो विश्वास रखिए आपको सफलता से कोई नहीं रोक सकता। और अब ये सब कुछ जो आप चार विशेष खंडों में बांटकर पढ़ते हैं, इसी चार खंडों से ही आपका सिलेबस निकलता है। अगली क्लास में मैं पूरा सिलेबस इसी आधार पर डिस्कस करके दिखाऊंगा। और अगर आप इस आधार पर अपने सिलेबस को पढ़ लिए तो आप अधिकतम प्रश्न कर पाने में सक्षम होंगे। दोस्तों, इससे रिलेटेड जो क्वेश्चंस आते हैं उन क्वेश्चन की प्रकृति को पकड़िए। इस प्रश्न की प्रकृति क्या है? तो एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस में जो प्रश्न आते हैं, मैं उसकी प्रश्न की प्रकृति पर चर्चा करूंगा। प्रकृति, प्रश्नों की प्रकृति, प्रश्नों की प्रकृति, ध्यान दीजिएगा। जो प्रकृति है प्रश्न की, वो तीन आधारों पर बांटकर आप इसे देख सकते हैं। पहला, बिल्कुल तथ्यात्मक प्रश्न, तथ्यात्मक प्रश्न। एलटी ग्रेड एग्जामिनेशन में तथ्यात्मक प्रश्नों की एक अच्छी खासी संख्या होती है। विगत वर्षों के प्रश्नों का अध्ययन करें आप तो आप पाएंगे कि तथ्यात्मक प्रश्न पर्याप्त हैं। लेकिन अगर आप टीजीटी पीजीटी के कंपेयर करेंगे इससे, तो आपको क्या पता चलेगा कि टीजीटी पीजीटी की तुलना में इसमें तथ्यात्मक प्रश्न कम है। Factual question, one liner question TGT PGT में ज्यादा है, एलटी में कम है।
तो तथ्यात्मक प्रश्न एक पहला प्रकृति है तथ्यात्मक प्रश्न का। दूसरी प्रकृति जो है वो व्याख्यात्मक प्रश्न का है, जो पूरी तरह से कॉन्सेप्ट बेस्ड आता है। तो यह, ये ऐसा क्वेश्चन होता है जो हम किसी क्या बोलते हैं, कॉन्सेप्ट, समझते रहिए, ये कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन है, टोटली कॉन्सेप्ट बेस्ड। और यही, यही एलटी ग्रेड की सबसे बड़ी विशेषता है, ये इसकी स्पेशलिटी है। समझ जाइए कि सबसे बड़ी विशेषता एलटी ग्रेड की यही है कि इसमें कॉन्सेप्ट बेस्ड क्वेश्चन भी आते हैं। और जो छात्र केवल तथ्यात्मक आधार पर इसका अध्ययन करता है वो कम से कम 20 से 25 क्वेश्चन मात खा जाता है, क्योंकि 20-25 प्रश्न ऐसे होते हैं जो पूरी तरह कॉन्सेप्ट पर आधारित और तथ्यों को जोड़कर पूछा जाता है। जिसका कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है वो ऐसे क्वेश्चन नहीं कर सकते। तीसरा, इसका एक मॉड्यूल आप और भी पाएंगे क्वेश्चन का कि कुछ ऐसे प्रश्न होते हैं जो कॉम्परेटिव होते हैं, तुलनात्मक होते हैं। ध्यान दीजिएगा, तुलनात्मक, कॉम्परेटिव होते हैं, तुलनात्मक क्वेश्चंस, तुलनात्मक प्रश्न आते हैं। अब ये तुलनात्मक प्रश्नों की प्रकृति आप बहुत सूक्ष्म होती है। ये वो प्रश्न होते हैं जिसको पाश्चात्य और भारतीय दोनों जो चित्रकला का ठीक अध्ययन कर चुका हो, जिसका कमांड पाश्चात्य और भारतीय दोनों चित्रकला पर पर्याप्त हो, वही ऐसे तुलनात्मक प्रश्नों को कर पाता है। क्योंकि इस, इन तुलनात्मक प्रश्नों में थिंकर्स, चिंतकों के प्रश्न शामिल होते हैं, चिंतक, जो आपको पता नहीं चलेगा कि तुलनात्मक है, लेकिन वो तुलनात्मक होता है। इसमें कुछ वादों से जुड़े, इज्म से, वादों से जुड़े प्रश्न होते हैं, इज्म थ्योरी से, किससे? इज्म थ्योरी से। तो चिंतक से जुड़े क्वेश्चन है, थिंकर से और थ्योरी से। ये दोनों प्रकार के प्रश्नों का जो आप तुलना देखेंगे पाश्चात्य और भारतीय चित्रकला के संदर्भ में, इसी को बुनियादी आधार बनाकर वो डेवलप किए जाते हैं। इसलिए प्रश्नों की प्रकृति की समझ के बिना आप अधिकतम प्रश्न नहीं कर सकते। चित्रकला के विशद अध्ययन के लिए आवश्यक है कि अब तक जो परीक्षा हुई है उन सभी परीक्षाओं को, उसके प्रश्न पत्र को आप कलेक्ट करें और उस प्रश्न पत्र के आधार पर उसका ट्रेंड एनालिसिस करते हुए the nature of the question जानने का प्रयास करिए। एक बार the nature of the question अगर आप जान गए तो उसी बेस पर आप अगले परीक्षा की तैयारी कर सकते हैं। और दोस्तों, यह पूरे ध्यान देने योग्य बात है कि एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस रोज नहीं आते और इस तरह की परीक्षा आपके लिए बहुत सुनहरा मौका लेकर आती है। कुछ लोग इस इंतजार में होते हैं कि जब फॉर्म आएगा तब हम पढ़ाई शुरू करेंगे, जब बारिश होगी तब कृषि करेंगे, फिर तो का बरसात जब कृषि सुखानी जैसी बात हो जाती है। बादल बांध कर खेती नहीं होती। जो ये सोचता है कि बादल बांध कर खेती करेंगे उसकी कभी भी फसलें लहलहाती नहीं है। इसलिए जो ये सोचता है कि फॉर्म आ जाए, परीक्षा का शंखनाद हो जाए, उसके बाद हम इसकी तैयारी में जुटेंगे, ध्यान दीजिए, वे लोग फेल कर जाते हैं। और जो छात्र पहले से ही आभास मिलते ही, संकेत मिलते ही कि परीक्षाएं कभी भी हो सकती हैं, अपने इस भगीरथ प्रयास में जुड़ जाते हैं, ध्यान दीजिएगा, वही इतिहास रचते हैं और इस सुनहरे अवसर का लाभ भी वही उठा पाएंगे। इसलिए मेरा आप सबसे यह कहना है, शंखनाद का इंतजार मत करिए रणभूमि में पहुंचने के लिए। संकेत मिल चुका है, शंखनाद के बाद तो केवल प्रहार होगा। इसलिए सभी छात्रों से मेरा ये विनम्र निवेदन है, विवेकानंद जी ने कहा था, उठो जागो और तब तक मत रुको जब तक कि लक्ष्य की प्राप्ति न हो जाए। उठिए, जागिए और तब तक मत रुकिए जब तक कि आपका सिलेक्शन न हो जाए। इसी उद्देश्य के साथ आपको मैं एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस आर्ट के लिए जागृत कर रहा हूं।
और ये जो बुनियादी बातें मैं कर रहा हूं अभी आपके सामने किया और अभी आगे और भी करूंगा, अगर इन बुनियादी बातों को आप समझ जाएंगे, पहले तो बहुत से छात्र ढूंढते हैं, जिनके, जिनका नॉलेज कम होता है वो फैक्ट ढूंढते हैं तुरंत। इस तरह की बुनियादी ट्रेंड एनालिसिस, इस तरह की बुनियादी बातों पर इतना विहंगम दृष्टिकोण उसी का हो सकता है जिसने उसे सूक्ष्मता से ग्रहण किया हो, जिसने उसको गहराई से समझा हो। इसलिए दोस्तों, चित्रकला को पढ़ने के लिए, उसकी बुनियादी समझ को प्राप्त करने के लिए यह आवश्यक है कि आप इस मेरे द्वारा बताए जा रही इन बातों को यहीं से समझना शुरू कर दें। जैसे एक एग्जाम्पल आपके सामने रख रहा हूं मैं, कला क्या है दोस्तों, कला क्या है? अगर कला पर ही देखिए, इतने विद्वानों की अलग-अलग परिभाषाएं कला के संबंध में दी गई हैं कि कला क्या है, इतनी विद्वानों की परिभाषाएं इसमें दी गई हैं। ये सारी परिभाषाएं एक समान नहीं है, लेकिन कुछ ऐसी परिभाषाएं हैं जो सारी परिभाषाओं का निचोड़ है। जैसे हम कह सकते हैं कला हमारी भावनाओं की अभिव्यक्ति का माध्यम है। जरा सोचिए, what is art? It's a medium of our expression, our feeling, our emotion. हमारे जो भाव हैं, आंतरिक भाव हैं, उस आंतरिक भाव का प्रकटीकरण किसमें होगा? जब आंतरिक भाव का प्रकटीकरण, आंतरिक भाव को प्रकटीकरण का जो माध्यम होगा वो कला बन जाएगा। हमारी जो भावनाएं हैं वो जिस रूप में प्रस्फुटित होंगी वो कला बन जाएगा। और ऐसी भावनाओं को अगर जितना व्यवस्थित स्वरूप प्रदान किया जाए वह उतना ही व्यवस्थित हो जाती हैं और ललित कला बन जाती हैं। कला तो वो भी है जिस पात्र में हम भोजन करते हैं।
क्या जब मनुष्य ने पहली बार मृदभांड बनाया, कच्ची मिट्टी का मृदभांड, मध्य पाषाण काल में जब मनुष्य ने चाक निर्मित मृदभांड बनाया नौ पाषाण काल में, तो मुझे बताएँ, क्या वो कला नहीं था? लेकिन वो उपयोगी कला था। लेकिन जब मनुष्य सभ्य हुआ, सुसंस्कृत हुआ, तब उसके साथ ललित कला भी जन्म ली, उसकी भावनाएँ बढ़ी और धीरे धीरे वही मनुष्य जो आदिम जीवन जीता था, उसने कंदराओं में, गुफाओं में अपने अपने विचारों की अभिव्यक्ति रेख, आड़ी टेढ़ी रेखाएँ खींचकर किया। क्या आज का मनुष्य भी इस तरह के चित्र बनाता है? नहीं। लेकिन हमारे प्रारंभिक लोग ऐसे चित्रों का निर्माण करके अपनी भावनाओं की, संवेदनाओं की अभिव्यक्ति आज से हजारों हजारों वर्ष पूर्व कर चुके हैं। और यहां से शुरू हुई यात्रा आज पूर्ण परिपक्व अवस्था में है। तो कला हमारी भावनाओं की अभिव्यक्ति का श्रेष्ठतम माध्यम है। जब वो शब्दों के माध्यम से फूटती है, जब वो कंठ के माध्यम से लयात्मक रूप से फूटती है, तो संगीत बन जाती है। जब वो लेखनी के माध्यम से फूटती है तो साहित्य बन जाती है। ध्यान से समझिए, जहाँ लय है, रस है, वहाँ संगीत है। जहाँ अपनी बातों को शब्दों में पिरोने का कला है, अपनी भावनाओं को शब्दों में पिरोने की कला है, वह साहित्य है। जहाँ आड़ी टेढ़ी रेखाएँ खींचकर अपनी भावनाओं को व्यक्त करने का प्रयास है, वहाँ चित्रकला है। और इसके अलग-अलग प्रकार हैं। जहाँ मनुष्य और परिपक्व होता है और मिट्टी से, पाषाण से, धातु से और अन्य सामग्रियों से जब एक कंक्रीट रूप देता है, एक जीवंत रूप कंक्रीट, एक ठोस रूप देता है कला का, जिसे छूकर महसूस किया जा सके, तब एक मूर्तिकला का जन्म होता है, एक और कला मूर्तिकला का जन्म होता है। जब मनुष्य वास्तु के साथ जीवन की एक विशिष्ट पक्ष की अभिव्यक्ति करता है तो स्थापत्य कला का जन्म होता है। दोस्तों, चाहे स्थापत्य कला हो, चाहे चित्रकला हो, चाहे साहित्य हो, संगीत हो, चाहे मूर्तिकला हो, ये ललित कला, पांचों ललित कला के उदाहरण है जिसका मुख्य उद्देश्य होता है आत्मा का विकास। इसका अंतिम उद्देश्य होता है आत्मा का विकास। ये शुरू होता है सौंदर्य से और इसकी चरम परिणत होती है आत्मा के विकास में, टू एक्सटेंड ऑफ सोल। ये आत्मा का विकास एक विशिष्ट अवस्था है। ये आत्मा का विकास एक साधना है। ये आत्मा का विकास स्वयं को साधक बना लेना है एक कला के सापेक्ष। जब पंडित भीमसेन जोशी कोई गायन करते हैं तो उनके कंठ से नहीं, उनके नाद से जागृत होता है। जब वो नाद जागृत करते हैं तो कंठ से सहसा ही ध्वनि निकल जाती है। ये नाद की जागृति एक तपस्या है। ये तपस्या एक कला है। ये कला उसकी आत्मा का विकास, उसका अंतिम उद्देश्य आत्मा का विकास है। इसलिए ये हमेशा स्मरणीय रहे कि कला सिर्फ सौंदर्य तक सीमित नहीं है। इसका प्रारंभिक उद्देश्य सौंदर्य जरूर है, रस जरूर है, लेकिन इसका अंतिम उद्देश्य वो आनंद है जो स्थायी है, जो चिरकालीन है, चिरंतन है। इसलिए दोस्तों, कला अपने ललित रूप में, ललित कला और अपने व्यवहारिक रूप में उपयोगी कला के तौर पर हमारे जीवन को उन्नत बनाता है, श्रेष्ठ बनाता है। जिसके भाव नहीं है, जिसके अभिव्यक्ति, जिसके भाव नहीं है, अभिव्यक्ति का माध्यम नहीं है, जिसके अंदर सौंदर्य नहीं, श्रृंगार नहीं, जिसके अंदर प्रेम नहीं, संवेदनाएं नहीं, वो मनुष्य जैसा दिख कर भी मनुष्य नहीं, क्योंकि मानव का यह एक विशिष्ट पक्ष है।
इतिहास गवाह है कि कोई शासक की महानता सिर्फ उसके द्वारा जीते गए युद्धों में नहीं है, कि शासक की महानता उसके द्वारा विस्तृत साम्राज्य निर्माण में नहीं है, बल्कि उसकी महानता उसके कला पक्ष में है, जो लोक जीवन की श्रेष्ठता का सूचक है। इसलिए दोस्तों, कला को जब हम विहंगम दृष्टिकोण से समझेंगे, कला के एक-एक पक्ष को जब हम बुनियादी स्तर पर समझेंगे, उसका सूक्ष्म अवलोकन करेंगे, तब हमें कला का वास्तविक परिचय, वास्तविक ज्ञान होगा। आप कल्पना करिए भारत में सिंधु घाटी सभ्यता की, जहां से साढ़े चार हजार साल पहले मानव कला के एक उन्नत स्तर को छू लिया था। यह बताता है कि मानव इतिहास अपनी प्रगति के साथ, अपने अन्य क्षेत्रों की प्रगति के साथ निरंतर कला के क्षेत्र में प्रगति कर रहा था। कला के क्षेत्र में उसकी यह प्रगति कभी रुकी नहीं। उच्चावच आए, उच्चावच निसंदेह आए, लेकिन उन तमाम उच्चावचों को भेदते हुए वो आगे बढ़ती रही और समकालीन युग तक आते आते उसने वो स्तर मुकाम, वो स्तर, वो मुकाम हासिल कर लिया है जिसे हम कह सकते हैं कि आज भारतीय कला और विश्व की कला अपने समुन्नत और सर्वोच्च स्तर पर पहुंच चुकी है। इसलिए दोस्तों, आप लोगों से एक बार फिर मैं कहूंगा, यह बहुत ही सुनहरा मौका है। आइए जुड़िए और जुड़कर हम अपने लक्ष्य की प्राप्ति के लिए आगे बढ़ें। यह बहुत सुनहरा अवसर है। एलटी ग्रेड एग्जामिनेशंस को क्वालिफाई कर अपना भविष्य संवारिए। आज के लिए यहां तक। अगली वीडियो में मैं आपको पूरे सिलेबस को समझाऊंगा, उस पूरे सिलेबस के उप, उप विभाजन जिसकी मैंने बात थोड़ी देर पहले आपसे की, उसको बताऊंगा। और जब एक बार आप अपने पाठ्यक्रम का मूल विषय और उसके आनुषंगिक विषय को समझ जाएंगे तो आपको पढ़ने में कोई दिक्कत नहीं होगी, समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। तो अगली वीडियो में हम पूरी तरह से इसी क्षेत्र पर काम करेंगे। इसके साथ एक बात और आपसे कहना चाहता हूं, वो ये कि बुनियादी प्रश्न की समझ डेवलप करने के लिए सबसे पहले आप विगत वर्षों के प्रश्नों का अध्ययन करना शुरू कर दीजिए। बस, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू.